Welcome to my channel. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Algebraic Expressions को। Algebraic Expressions में हमारे पास टर्म्स क्या होती हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं और कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं, तो उसको डिस्कस करेंगे। Algebraic Expressions कौन सी एक्सप्रेशन होती है? ऐसी एक्सप्रेशन जिसमें हमारे पास वेरिएबल्स और कांस्टेंट जो है कनेक्ट हुए होते हैं by algebraic operations of addition, subtraction, multiplication and division, उसको हम Algebraic Expression कहते हैं। अब ये Algebraic Expression हमारे पास इसकी एग्जांपल्स हैं और भी होती हैं, तो ये सारी मैंने ये चार लिखी हुई हैं। इसके अलावा भी हमारे पास क्या होती है Algebraic Expression। Algebraic Expression कैसे हमारे पास होती हैं, इसमें हमारे पास वेरिएबल्स भी होते हैं और कांस्टेंट भी होते हैं और वो आपस में कनेक्ट हुए होते हैं बाय एडिशन, सब्ट्रैक्शन। ये देखिए हमारे पास ये एक Algebraic Expression है, एक ये है, एक ये है, एक ये है। तो इसमें हमारे पास ये प्लस है, सेंटर में आ गया, इसका क्या मतलब है, ये एक Algebraic Expression और इसमें ये टू टर्म्स हैं। और वेरिएबल्स इसमें कौन से हैं, ये एक्स और वाई वेरिएबल्स है और टू जो है हमारे पास इसमें ये कोएफिशिएंट है। ठीक है, इस Algebraic Expression की बात करें तो इसमें ये जो है कांस्टेंट है हमारे पास, ये वेरिएबल है एक्स और वाई, और फोर कोएफिशिएंट है। कोएफिशिएंट क्या होता है, जो ये है ना हमारे पास, ठीक है, वेरिएबल, ठीक है, तो वेरिएबल के साथ जो होती है हमारे पास न्यूमेरिकल वैल्यू, कोई भी नंबर होता है तो वो हमारे पास कोएफिशिएंट होता है। तो इस Algebraic Expression की बात करें तो इसमें टू टर्म्स हैं, इसमें थ्री टर्म्स हैं, वन टू थ्री। इस Algebraic Expression में टू टर्म्स हैं, इसमें थ्री टर्म्स हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर आ जाएं, टर्म्स, फैक्टर्स और कोएफिशिएंट्स को डिस्कस करते हैं। ये बात करें, चलें इस एक्सप्रेशन को हम ले लेते हैं, एक Algebraic Expression four x plus five है। इसमें हमारे पास कितनी टर्म्स हैं, एक ये टर्म है, एक ये टर्म है, सेंटर में प्लस का साइन आ गया तो ये कितनी टर्म्स होगी, टू टर्म्स हो गई। इतना क्लियर हुआ, टर्म्स क्या है, एक ये टर्म है, एक ये टर्म है, ये टू टर्म्स हैं, एक फोर एक्स और एक फाइव। ठीक है, यही बात इधर है। तो terms are added to form expressions, terms add होती हैं ताकि वो फिर क्या बन जाती हैं, एक्सप्रेशंस बन जाती हैं। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर फोर एक्स है, ये फाइव है, टू टर्म्स हैं और यहाँ पर सेंटर में प्लस का साइन आ गया तो ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन बन गई। ठीक है, तो इसी तरह एक्सप्रेशंस बनती जाती हैं। Terms themselves can be formed as the product of factors. अब टर्म्स हैं, ये देखिए फोर एक्स प्लस फाइव है, ये क्या बन गई, एक्सप्रेशन है। इस पूरे की बात करें तो ये एक Algebraic Expression है, और अगर फोर एक्स की बात करें तो एक ये टर्म है और एक फाइव टर्म है, तो ये टू टर्म्स होगी। अब जो टर्म्स हैं वो हमारे पास क्या हैं, वो बनती हैं प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स। अब बात करें फोर एक्स की, तो टर्म फोर एक्स की बात करें तो वो क्या है हमारे पास, प्रोडक्ट है इसके फैक्टर्स का, of its factors four and x. ये एक टर्म है, इसमें कितने फैक्टर्स हैं, फोर और एक्स, टू फैक्टर्स आ रहे हैं। ठीक है, तो फैक्टर्स ये होते हैं कि जो टर्म है हमारे पास वो बनती हैं, can be formed as the product of factors. अब फोर एक्स की बात करें तो इसमें क्या है, इसका फैक्टर एक फोर है और एक एक्स है, और term five is made up of just one factor that is five. ठीक है, समझ आ गया।
तो जो फाइव है हमारे पास फाइव टर्म है, वो बनी है सिर्फ एक फैक्टर से, that is five. Expression seven x minus F seven x y minus five x की बात करें तो इसमें हमारे पास कितनी टर्म्स हैं, एक ये टर्म है, सेंटर में साइन आ गया, और ये दूसरी टर्म है, तो टू टर्म्स हैं। इस एक्सप्रेशन में हमारे पास टू टर्म्स हैं और सेवन एक्स वाई और क्या है दूसरी माइनस फाइव एक्स। अब टर्म सेवन एक्स वाई की बात करें तो उसमें हमारे पास ये क्या है, टर्म सेवन एक्स वाई क्या है, प्रोडक्ट है of factors seven x and y, ठीक है। और numerical factor of a term is called its numerical coefficient और सिंपली कोएफिशिएंट। अब बात करें कि कोएफिशिएंट क्या होता है, इतना पता चल गया आपको टर्म्स क्या होती हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं। फैक्टर्स क्या है हम लोगों ने बता दिया कि जैसे फोर एक्स है तो इसके फैक्टर्स क्या हैं, फोर एंड एक्स, ठीक है। और टर्म्स की भी बात मैंने आपको बता दी है, वो भी क्लियर हो गया। एंड पे हम दोबारा से डिस्कस कर लेंगे सबको। और अब कोएफिशिएंट की बात हो रही थी तो कोएफिशिएंट हमारे पास क्या होता है, न्यूमेरिकल फैक्टर होता है टर्म का, ठीक है। अब जैसे बात करें सेवन एक्स वाई की, ठीक है, सेवन एक्स वाई हमने लिया था, seven x y minus five x है, तो ये क्या है, एक Algebraic Expression है। सेवन एक्स वाई एक टर्म है, फाइव एक्स एक टर्म है, ठीक है। अब सेवन एक्स वाई हमारे पास टर्म तो है और सेवन एक्स वाई हमारे पास क्या है, एक टर्म है। टर्म के कितने फैक्टर्स हैं, एक सेवन, एक एक्स और एक वाई। अब जो न्यूमेरिकल वैल्यू है ना, जो सेवन है नंबर है, तो वो हमारे पास कोएफिशिएंट है, ठीक है। सेवन हमारे पास नंबर है तो उसको हम क्या कहेंगे, वो कोएफिशिएंट है, ठीक है। सेवन क्या है, सेवन एक्स वाई is क्या कह रहे हैं, coefficient in the term seven x y is seven and the coefficient in the term minus five x is minus five. तो जो नंबर होता है हमारे पास किसके साथ, वेरिएबल के साथ, वेरिएबल के साथ जो भी नंबर होता है, ये दो वेरिएबल्स हैं, इसके साथ हमारे पास जो नंबर है उसको हम कहेंगे वो कोएफिशिएंट है। इसी तरह माइनस फाइव एक्स है तो टर्म है, तो इसमें हमारे पास माइनस फाइव जो है क्या है, वो कोएफिशिएंट है। इसी तरह बात करें इस Algebraic Expression की, तो ये हमारे पास टर्म्स हैं दो, और इसमें हमारे पास जो x के साथ है वो हमारे पास क्या है, x के साथ फोर है, तो फोर कोएफिशिएंट है। क्लियर हुआ? तो हमारे पास सिंपल तो ये था पहले कि Algebraic Expression होती क्या है, ऐसी एक्सप्रेशन जिसमें हमारे पास वेरिएबल्स भी होते हैं, कॉन्स्टेंट्स होते हैं, वो कनेक्ट हुए होते हैं by algebraic operation of addition, subtraction, multiplication, division, तो वो सारी Algebraic Expression है। फिर मैंने आपको बताया कि हमारे पास टर्म्स क्या होती हैं, टर्म्स क्या होती हैं। ये Algebraic Expression है तो इसमें ये एक टर्म है, एक ये टर्म है, ये टू टर्म्स हैं।
फिर बात की थी हमने फैक्टर्स की, तो फैक्टर्स क्या हैं, जैसे अब फोर एक्स एक टर्म है तो इसमें फोर एक्स एक टर्म है, उसमें फोर एक फैक्टर है और एक एक्स फैक्टर है, ठीक है। इसी तरह हमने इस एक्सप्रेशन की बात की थी तो सेवन एक्स वाई एक टर्म है तो इसमें हमारे पास एक सेवन फैक्टर है, ठीक है, इस टर्म में एक सेवन फैक्टर है, एक एक्स फैक्टर और एक वाई फैक्टर है, तो ये फैक्टर भी क्लियर हुआ। फिर कोएफिशिएंट्स की बात की थी, तो कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं कि जो वेरिएबल है, वेरिएबल के साथ जो भी नंबर होता है हमारे पास उसको हम क्या कहते हैं, कोएफिशिएंट कहते हैं। तो क्लियर हुआ, होप्स आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा इन सब में डिफरेंस कि ये सारा कुछ क्या है, Algebraic Expression क्या है, Algebraic Expression में हमारे पास टर्म्स क्या होती हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं, कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं। आपने कैप्चर करना है तो आप कर सकते हैं, देखें। होप्स आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video, take care.